हेलो फ्रेंड तो चलिए आज बनाते हैं besan ke laddu halvai style danedar एकदम आसान तरीके से बगैर झंझट किए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कढ़ाई गरम होने के लिए रख दी थी, उसमें एक बड़ा चम्मच भरकर घी डाला है देसी। अब एक कटोरी भरकर besan डाला है और आधी कटोरी सूजी डाला है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और कम आंच पे इसे भून लेंगे। कड़छी को लगातार ऐसे ही चलाते रहेंगे। अगर आप कड़छी को नहीं चलाएंगे, ऐसे छोड़ देंगे तो नीचे जल जाएगा। कम आंच पे इसे धीरे धीरे मिक्स करते हुए भून लेंगे। जब तक भूनेंगे जब तक इसमें घी नहीं निकलना शुरू हो जाता है। कम आंच पे ही इसे भूनेंगे लगातार इसी तरीके से। besan और सूजी का देखिए कलर चेंज होने लगा है। तो अब हम इसमें एक छोटा चम्मच घी डालेंगे। घी को भी अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। देखिएगा इसमें घी निकलना शुरू हो गया है। besan देखिए एकदम पतला सा हो गया है, पूरा घी निकल आया है। तो अब ये besan भुन चुका है। तो अब हम कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे। देखिएगा कितने अच्छे से भुन गया है, इसमें खुशबू सी आने लगी है। तो अब हम इसे अलग निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिएगा मैंने एक थाली ले ली है, तो उसमें सारा ये besan निकाल लेंगे। besan को थोड़ा ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डेढ़ कटोरी पिसी चीनी डालेंगे, जो मोटी वाली आती है वो वाली हमने डाली है, आपके पास जो हो वो डालें। अब besan और चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी ये गिठलियाँ हैं सारी फोड़ लेंगे, हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे, गिठली नहीं रहनी चाहिए। देखिए यहाँ पर मैंने मिक्स कर लिया है। इसमें हमने दो तीन इलायची कूट के डाली हैं। अब इलायची को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम अपने लड्डू बनाएंगे, छोटे या बड़े जिस साइज़ के आप बनाना चाहते हो उस साइज़ के आप बना लें। यहाँ पर देखिए मैंने मीडियम साइज़ के लड्डू बनाए हैं। देखिए आपको एक बना के दिखाते हैं। देखिए कितने अच्छे से बना है। सारे लड्डू ऐसे ही हम बना लेंगे। Besan ke laddu बनाना बहुत ही आसान है, इसे कोई भी बना सकता है। दीपावली या कोई भी त्यौहार हो आप बना सकते हो इसे, बहुत ही आसान है बनाना। अब हम इसके बाद इसके ऊपर गार्निशिंग करेंगे। यहाँ पर मैंने पिस्ता लगाया है ऊपर से, आप चाहें तो ना लगाएं। यहाँ पर देखिए मैंने सारे में लगा लिया है लड्डुओं में ऊपर से। अब देखिए कितने ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं और खाने में तो इतने ज़्यादा टेस्टी हैं और इतने सॉफ्ट हैं। आप भी बनाएं घर पर। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप भी बनाएं। Thank you.